हेलो एबरीबन वेल्कम टू आन माय यूटूब चैनल को सुम्नेट क्लासेश है मम्रित राज इन इस वीडियो वी विल डिस्कॉस अबाउट प्यस्डी अद्मिशन तुथाजन ट्वेंटीवन स्वधिय आप चैनल पर पहली बार आया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक सब्सकॉल कर रहाएगा सबसे पहले नंबर पर जो है वेल्कम टू जमू इनवर्सिटी आएगा आपश्च पर कलिक कर लिजेगा और यह जो इन्वर्सिटी है यह स्टेटीन ए और इससे नैक के द्वारा एक ग्रेड मिला तो बहुत ही बेहतरिन इनवर्सिटी ऐस्पेशल आप कहां जाएंगे यहां से आपको जाना देख रहा हूंगे कि स्क्रॉल हो रहा है यहां पर एप्लिकेशन इन्वाइटेड फोर टेंप्रारी पोस्ट आफ लेक्चर यह तो एक अलग है इसके ठीक बगल में स्क्रॉल हो रहा इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा यहां पर नोटिफिकेशन है यहां पर एड्मिशन फॉर्म है और यहां पर एड्मिशन ब्राउसर है तो आप खोल करके देख लेना इसको देखने की ज़रूरत नहीं है एड्मिशन फॉर्म यहां से आपको डाउनलोड कर लेना है और उसको भर करके मेल आईडी पर भेजना है मेल आईडी कहां पर दिया हुआ है क्या है मेल आईडी वो मैं आपको बता देता हूँ notification पर आप क्लिक करोगे तो इस तरीके से हैं डाउनलोड हो करके आएगा देखिया आप क्या लिखा हुआ Dean Research Studies University of Chamu NAC A plus grade A grade भी नहीं A plus मिला हुआ है यहाँ पर देखो लिखा हुआ है application are invited from eligible candidates on the prescribed form for admission to PhD program for the session 2021 under exempted category यानि कि जो exempted है वही यहाँ पर भरेंगे ध्यान रखियेगा जो exempted है तो exempted कौन कौन हो सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं UGC CSIR JRF जिन के पास या फिर net है slate है set है gate है तो वह यहाँ पर apply कर सकते हैं अब इसमें qualification है 55% marks तो होना चाहिए minimum और 50% यादि आप CSTF PWD candidates है तब 9 July तक आपको form भर करके mail कर देना है 220 रुपया लगेगा आपका application form form भरने में ठीक है यहां से form मैंने बताया ना पीछे में कहां से form निकाल करके भरना है हाँ ठीक है अब देख लेते हैं seat की जो संख्या दी हुए उसको देख लिजी जैसे बोटनी है तो बोटनी में total 10 seat है biotechnology में 2 seat है commerce में 6 seat है computer science में 10 seat है electronics में 5 seat है इंग्लिश में 3 है environmental science में 2 है home science में 14 दू 16 दू 18 दू 21 seat है mathematics में देखेंगे तो 7 seat है museology में 2 है physics में 3 है Sanskrit में 4 है and SHTM पता नहीं कौन सा subject है इस में 6 seat है और sociology में 2 seat है statistics में 3 seat है और उर्दू में 6 seat है उर्दू में 6 seat है तो यदि आपका subject इस list में शामिल है तब तो बहुत अच्छा आपको form भरना ही चाहिए नहीं है तो फिर आप दूसरे university का इंतिजार कीजिए यहाँ पर mail ID दिया हुआ है जैसे botany वाले चात्र form भरेंगे तो इस mail पर भेजेंगे वो ठीक है दूसरे तरफ सभी subject का mail दिया हुआ जैसे biotech का mail है commerce का है computer science का है ऐसे याप सभी subject का देख सब्सक्राइब इंगलिश का और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ शर जरूर कीजिएगा बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए